नमस्कार। बीए द्वितीय वर्ष के सभी विद्यार्थियों का डिजिटल कक्ष में फिर आज स्वागत एक बार पुनः स्वागत करता हूँ। आप इतिहास विषय के द्वितीय प्रश्न पत्र राजस्थान के इतिहास के सर्वेक्षण के अंतर्गत इस व्याख्यान से पहले राजस्थान की प्रागैतिहासिक संस्कृति के क्रम में कालीबंगा पुरास्थल की जानकारी प्राप्त कर चुके हैं। उसके बाद आहाड़ सभ्यता के स्थल की चर्चा आपसे हुई थी। आज की इस चर्चा में राजस्थान की प्रागैतिहासिक संस्कृति के एक प्रमुख पुरास्थल बैराठ के बारे में हम बातचीत करेंगे। जैसा कि आ, आपको पता है कि जो पहले कालीबंगा था वो आप द्वारा बीए प्रथम वर्ष में जो भारत के प्राचीन इतिहास के क्रम में हड़प्पा, मोहनजोदड़ो के बारे में जो पढ़ा गया था, अर्थात कांस्यकालीन सभ्यता का स्थल था। किंतु आज जिस स्थल की हम चर्चा कर रहे हैं, ये कांस्यकालीन स्थल नहीं है। बैराठ की सभ्यता जो थी राजस्थान के प्रागैतिहासिक काल में विशेष तौर से महाभारत के सिलसिले में बैराठ नरेश की चर्चा आती है और इससे राजस्थान के इतिहास में एक नया अध्याय हमें ज्ञात होता है। तो बैराठ पुरा स्थल की भौगोलिक स्थिति जो है वो राज यहाँ पर जयपुर दिल्ली राजमार्ग पर जयपुर से पचासी किलोमीटर दूर स्थित ये विराट नगर जो है आज भारतीय इतिहास में एक नए आयाम जोड़ता है। वैराट वर्तमान में अलवर से शाहपुरा की यात्रा करने पर बीच में ही मिल जाता है। कस्बे की मुख्य सड़क से लगभग तीन किलोमीटर की दूरी पर एक ऊँचा टीला दिखाई पड़ता है। वैराट से थोड़ी सी दूरी पर सरिस्का उद्यान के अंतिम किनारे पर पाताल पानी है, जिसे महाभारत के एक वृत्तांत से समीकृत किया जाता है। ऐसा कहा जाता है कि पांडवों ने अपने वनवास का समय यहीं व्यतीत किया था। चालीस वर्ग मील की परिधि में विस्तृत इसके आसपास विविध स्थल हैं, जिनमें बीजक की पहाड़ी, महादेव की डूंगरी, भीम डूंगरी उल्लेखनीय है। तो सबसे पहले हम चर्चा करेंगे कि आखिर वैराट की खोज किस प्रकार हुई। तो इस क्रम में यह उल्लेखनीय है कि रियासतकालीन समय में राय बहादुर श्री दयानंद साहिनी ने इस क्षेत्र में उत्खनन कार्य प्रारंभ किया और आरंभिक सामग्री जुटाई थी। कालांतर में स्वतंत्रता के बाद डॉक्टर राखलदास बनर्जी ने इस कार्य को गति प्रदान की थी। बैराठ का महत्व इस बात में है कि यहाँ से पूर्व प्रागैतिहासिक काल से लेकर ऐतिहासिक काल तक की पुरातत्विक सामग्री उपलब्ध हुई है।
यानी प्री हिस्टोरिक पीरियड से लेकर के और हिस्टोरिक पीरियड तक की सामग्रियाँ मिलती है और इस प्रकार ये बैराठ युगीन विभिन्न घटनाओं का साक्षी रहा है। बैराठ से राजस्थान के प्राचीन इतिहास के पर्याप्त साक्ष्य मिले हैं। यहाँ से प्राप्त पुरातात्विक सामग्री के आधार पर यह कहा जा सकता है कि बैराठ राजस्थान की युग युगीन अनुपम कला तथा संस्कृत की उत्कृष्ट धरोहर का सदैव साक्षी रहा है। उत्तर वैदिक कालीन पुरातात्विक सामग्री प्राप्ति के साथ साथ यहाँ से महाकाव्यकालीन उत्कर्ष तथा सांस्कृतिक घटनाक्रम के साहित्यिक स्रोत भी उपलब्ध हैं। महाभारत के घटनाक्रम में विराट नरेश की भूमिका भुलाई नहीं जा सकती है। मत्स्य महाजनपद का महत्वपूर्ण नगर होने के प्रमाण बैराठ के उत्खननों से प्राप्त हो चुके हैं। यहाँ से प्राप्त अवशेषों में आवासीय भवनों के साथ साथ मौर्यकालीन सम्राट अशोक के दो स्तंभ लेख तथा बौद्ध मठ के भग्नावशेष प्राप्त हुए हैं। मौर्य तथा मौर्योत्तर काल में बैराठ क्षेत्र पर बौद्ध धर्म का प्रभूत प्रभाव परिलक्षित होता है। 641 ईस्वी में बैराठ पर एक वैश्य जाति का शासक शासन कर रहा था। हर्ष के समय तक बैराठ का एक स्वतंत्र राजनीतिक इकाई के रूप में अस्तित्व दिखाई पड़ता है। इस स्वतंत्र राजनीतिक इकाई के अस्तित्व के प्रमाण स्वरूप उत्खनन में बहुत सारी सामग्री मिली है। अब बैराठ से प्राप्त पुरातात्विक सामग्री की चर्चा की जाए तो बैराठ क्षेत्र में उत्खनन कार्य विविध चरणों में संपन्न हुआ, जिसमें प्रचुर मात्रा में पुरातात्विक सामग्री प्राप्त हुई। बहुत सारी, कुछ एक विशिष्ट सामग्री जिसके बारे में हम चर्चा करना चाहेंगे और इस सामग्री से आपकी परीक्षा में कई बार छोटे प्रश्न ए सेक्शन में पूछ लिए जाते हैं। जैसे गोल मंदिर किस सभ्यता से प्राप्त हुआ? तो आ, हाँ, गोल मंदिर इसी बैराठ की सभ्यता से प्राप्त हुआ। तो ये गोल मंदिर जो है उत्खनन के फलस्वरूप बैराठ में एक गोल मंदिर भग्नावस्था में मिला था। ऐसा प्रतीत होता है कि मंदिर के दरवाजे लकड़ी के रहे होंगे, जिनकी मजबूती के लिए लोहे के बड़े बड़े कब्जों तथा कीलों का प्रयोग किया गया था। मंदिर का फर्श ईंटों के द्वारा बनाया गया था। मंदिर के अंदर कुछ मृण मूर्तियाँ तथा पूजा के पात्रों के अवशेष मिले हैं। पुरातत्व शास्त्रियों ने इस मंदिर को अशोक द्वारा निर्मित बताया है। तो ये गोल मंदिर महत्वपूर्ण है। आपको हमेशा ये बात याद रखनी चाहिए कि गोल मंदिर वैराट की सभ्यता में प्राप्त हुआ है। भवन निर्माण के संदर्भ में अब चर्चा की जाए तो बैराठ में उत्खनन से भग्नावस्था में कुछ भवन मिले हैं, जिनमें भवन निर्माण के बहुत सारे पहलुओं की जानकारी मिलती है। उत्खनन से प्राप्त एक भवन में सात आठ कमरे पाए गए हैं तथा भवन के मुख्य द्वार की चौड़ाई 20 इंच है।
पुरातत्वविदों ने इसे बौद्ध मठ की संज्ञा दी है। यहाँ के भवन मिट्टी की ईंटों से बनाए गए हैं। इन ईंटों को पहले धूप में सुखाया गया है तथा बाद में किसी भट्टे में पकाकर भवन बनाने में प्रयोग किया गया है। इन ईंटों की माप तथा बनावट हड़प्पा सभ्यता से प्राप्त ईंटों के बराबर है। दो प्रकार की ईंटें मिलती हैं, जिनमें एक का आकार 21 गुणा इकतीस गुणा तीन इंच तथा दूसरे का आकार 20 गुणा डेढ़ गुणा तीन इंच है। भवनों के फर्श में 26 वर्ग इंच माप की वर्गाकार टाइलों का प्रयोग किया गया है। यह आश्चर्यजनक यह है कि बैराठ क्षेत्र में पत्थर की पर्याप्त उपलब्धता के बाद भी यहाँ के निवासियों ने अपने भवन निर्माण कला में ईंटों का प्रयोग क्यों किया? इस सवाल का इतिहासकारों के पास अब तक कोई समुचित उत्तर नहीं है। यह उल्लेखनीय भवनों में, अन्य उल्लेखनीय भवनों में गोदामों के अवशेष भी प्राप्त हुए हैं, जिनमें विभिन्न प्रकार का भंडारण, विशेष तौर से खाद्य सामग्री का भंडारण किया जाता रहा होगा। अब अशोक के शिलालेख की भी चर्चा कर लें। बैराठ क्षेत्र में बीजक की पहाड़ी पर चुनार पत्थर से कुछ पालिशदार तथा सादा टुकड़े पड़े हुए मिले हैं। इन टुकड़ों पर मौर्यकालीन सिंह जैसी आकृति के भागों के उत्कीर्ण होने के कारण इतिहासकारों का मत है कि ये टुकड़े अशोक के शिलालेखों के हैं। संभवतः ये स्तंभ शिलालेख बौद्ध मठ के दक्षिण की ओर स्थित थे, किंतु स्तंभों की संख्या के संबंध में पुरातत्वविदों में मतभेद है। इन शिलालेखों के टूटने अथवा गिराए जाने के समय भी निश्चितता के लिए साथ कुछ भी नहीं कहा जा सकता है। जो मृदभांड प्राप्त हुए हैं मिट्टी के बर्तन, उनमें चित्रित धूसर मृदभांड पीजीडब्ल्यू प्रिंटेड ग्रेवेयर तथा उत्तरी काले पालिशदार मृदभांड NBP northern black polished जो पोइट्री है वो मिलती है। यहाँ के मृदभांड में त्रिरत्न, स्वास्तिक आदि मंगल चिन्हों से अलंकृत किया गया है। मिट्टी की अन्य सामग्री में पूजा पात्र है, थालियाँ हैं, कटोरे, लोटे आदि मिले हैं। यहाँ पर तांबे तथा लोहे जैसी धातुओं से बनी दैनिक वस्तुओं का प्राय अभाव परिलक्षित होता है। अब मुद्राएँ आमतौर से ज़्यादातर स्थलों पर राजस्थान में मुद्राएँ अवश्य मिली हैं, जैसा आहाड़ के सिलसिले में आपसे बातचीत हुई थी। ठीक उसी प्रकार बैराठ के बौद्ध मठ से 28 इंडो ग्रीक शासकों की तथा 8 आहत मुद्राएँ प्राप्त हुई हैं। बैराठ से मिले टकसाल के भग्नावशेषों के आधार पर यह अनुमानित है कि यहाँ आहत मुद्राओं का निर्माण केंद्र भी था। कुछ इतिहासकारों ने पहली शताब्दी के आसपास इस क्षेत्र पर ग्रीक शासन की संभावना व्यक्त की है, क्योंकि यहाँ से 28 ग्रीक मुद्राएँ भी मिली हैं। इस मत से सहमत हो पाना आ, उचित नहीं लगता है, क्योंकि प्राचीन काल में बैराठ के महत्वपूर्ण व्यापारिक केंद्र होने के पर्याप्त साहित्यिक साहित्यिक साक्ष्य उपलब्ध हैं। ऐसा प्रतीत होता है कि ये मुद्राएँ व्यापारियों द्वारा लाई गई होंगी। इस प्रकार प्रागैतिहासिक राजस्थान के इतिहास में बैराठ सभ्यता एक प्रमुख स्थल है। प्राचीन भारतीय इतिहास तथा संस्कृति में अनुपम अध्याय इस बैराठ ने जोड़ा है। नए नए उत्खनित स्थलों तथा नई मान्यताओं के आलोक में आद्य ऐतिहासिक राजस्थान का मूल्यांकन कार्य अभी शेष है। नित नए स्थलों की खोज हमारे अध्ययन विस्तार की आवश्यकता पर बल देती है, जिसकी पूर्ति के प्रयास में आज राजस्थान के संदर्भ में अनेक शोध ग्रंथ प्रकाशित हो गए हैं। तथा शोधार्थियों की अभिरुचि इस दिशा में उत्तरोत्तर बढ़ती जा रही है। हमें पंडित गौरी शंकर हीराचंद ओझा, कर्नल टॉड, डॉक्टर दशरथ शर्मा के साथ साथ आकाश धर्मा इतिहासकार डॉक्टर गोपीनाथ शर्मा के प्रति भी आभार व्यक्त करना चाहिए, क्योंकि उनके शोध ग्रंथों व लेखों से राजस्थान के आद्य ऐतिहासिक इतिहास की जानकारी हमें प्राप्त होती है। अन्य नवीन खोजों के संदर्भ में बात की जाए तो अभी ईसबाल है, बालाथल है, इसके अतिरिक्त अन्य स्थल हैं जिनसे जिनकी जानकारी आती है। प्रतियोगी परीक्षाओं के क्रम में इन स्थलों से संबंधित पूरा सामग्री से कभी प्रश्न पूछे जाते हैं। जहाँ तक आपकी परीक्षा का प्रश्न है तो आपकी जो परीक्षा है बी द्वितीय वर्ष की जो होने वाली परीक्षा है, यदि अगर होगी परीक्षा न्यायालय के निर्णय से तो फिर उसमें जो प्रश्न आते हैं वो आहाड़ सभ्यता पर सीधा सीधा प्रश्न रहता है कि आहाड़ सभ्यता की विवेचना कीजिए। आमतौर से बी सेक्शन में इस तरह का प्रश्न आता रहा है विगत वर्षों में। और आमतौर से बौद्ध पुरा स्थल जो यहाँ मिला है उसकी भी जानकारी आपसे पूछी जाती रही है। आशा है आपने आ, आ वैराट सभ्यता के बारे में ये जो व्याख्यान था सुना होगा। धन्यवाद।